सबसे पहले आपको टॉपर की copy आपको दिखाना चाहते हैं। देखिए स्क्रीन पर आपको लौक रहा होगा, ठीक है, एक टॉपर अपने board exam में copy को कैसे सजा सजा के लिखे हैं पहले आप देख लीजिए, और तब आपको सभी विषय का, या मैथ हो या फिजिक्स हो या केमिस्ट्री हो या हिंदी हो या इंग्लिश हो, और सभी विषय में copy लिखने का बेहतरीन टेक्निक आपको बताने वाले हैं। पहले सभी विषय का यानी टॉपर की पहले आप copy को आप देख लीजिए, ठीक है। देखिए स्क्रीन पर आपको लौक रहा होगा, तब आपको बताएंगे कि कैसे टॉपर की तरह आपको board exam में अपने copy को आप कैसे आप लिखिएगा। देखिए, और पहले सभी copy को देख लीजिए कैसे एक टॉपर अपने board exam में copy को लिखे हैं, ठीक है, देख लिए। चलिए अब आपको बताने वाले हैं, यहाँ पे देखिए आपका फिजिक्स हो या केमिस्ट्री हो या बायो हो, अभी जो हम तरीका बताने वाले हैं ना ये तीनों पर लागू करेगा, ठीक है। और मैथ के लिए भी बताएंगे, सभी विषय का बताएंगे, आराम से आप वीडियो को देखते रहिए। चलिए यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आपके पास दो गो पेन होना चाहिए, एक ब्लैक पेन यानी काला पेन होना चाहिए और एक ब्लू पेन होना चाहिए, ठीक है, और एक फीट होना चाहिए यानी एक स्केल होना चाहिए। तीन गो चीज अपने board exam में लेकर जाइएगा, एक ब्लैक पेन, एक ब्लू पेन और एक फीट। ले जाने के बाद देखिए सबसे पहले ये इस चौथाई का इस प्रकार ना ये copy है, आपके board exam में इस प्रकार का copy मिलेगा, ऐसे ऐसे लंबा इस तरह ऐसे मिलेगा, ठीक है। तो मिलेगा उसे कोनो दिक्कत नहीं, इसी पे हम आपको बता देते हैं। तो सबसे पहले आपको स्केल स्केल लेना है, एक स्केल, एक स्केल सबसे पहले चौथाई यहाँ पे ऐसे खींच लेना है, खींच लीजिएगा। और खींचने के बाद यहाँ पे देखिए तरीका बहुत ही बेहतरीन बताने वाले हैं। यहाँ पे देखिए मान लीजिए कि ये पेपर आपका है, ठीक है, ये पेपर है, तो इसमें देखिए आप लघु उत्तरीय प्रश्न यानी दो Number वाले प्रश्न और पांच Number वाले प्रश्न का जवाब आप दे रहे हैं, यानी उसका आंसर आप लिख रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिएगा ऊपर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए खंड ब यहाँ पे लिखा गया है ना, खंड ब, और ये शॉर्ट क्वेश्चन के लिए है यानी दो Number वाले प्रश्न के लिए है। तो सबसे पहले अपने copy में खंड ब यहाँ पे आप लिखिएगा, खंड ब पहले ऊपर लिख दीजिएगा। अगर इंग्लिश मीडियम के हैं, ठीक है, तो यहाँ पे सेक्शन बी है ना, तो सेक्शन बी यहाँ पे लिखिएगा, ठीक है। अगर हिंदी वाले हैं तो यहाँ पे खंड ब लिखिएगा, और उस पर से लघु उत्तरीय प्रश्न है ना, यानी लघु उत्तरीय प्रश्न का मतलब होता है कि दो Number वाले प्रश्न, ठीक है। तो यहाँ पे लघु उत्तरीय प्रश्न लिखिएगा, इस तरह ब्लैक के पेन से आपको लिखना है, ठीक है। अभी ब्लैक के पेन का काम है यहाँ पे, ये ब्लू पेन का ये कहाँ पे इसका काम पड़ेगा अभी आपको बताने वाले हैं। यहाँ पे ऐसे लिखिएगा, लिखने के बाद इसको थोड़ा सा ऐसे और बंद कर दीजिएगा। सबसे बेहतरीन तरीका अभी आपको बताने वाले हैं, ठीक है। बस इसी तरीका से copy लिखिएगा, एक भी Number आपको नहीं कटेगा और टू the point जो क्वेश्चन कहेगा वो क्वेश्चन लिखिएगा, आप अपने board exam में टॉपर आप बन सकते हैं। जॉन तरीका अभी आपको बता रहे हैं ना, उस तरीका से अगर आप copy को आप लिखिएगा तो ठीक है, बहुत ही बेहतरीन स्कोर अपने exam में कर पाइएगा। देखिए शुरू से अंत तक देख लीजिए इस वीडियो को। कॉपी लिखने में अगर जो आपका टेंशन चल रहा है कि हम कैसे लिखेंगे कैसे लिखेंगे, सभी विषय का आपको बता देने वाले हैं। थोड़ा सा भी इस वीडियो को देखने के बाद आपको टेंशन नहीं रहेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए सबसे पहले खंड ब किसी भी विषय का आप लिख रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे फिजिक्स का हो या केमिस्ट्री का हो या बायो का हो, ठीक है, ये तीनों पर ही जी जौन अभी आपको तरीका बता रहे हैं ये तीनों पर लागू करेगा। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले खंड ब, यहाँ पे लघु उत्तरीय प्रश्न का आंसर आप दे रहे हैं तो लघु उत्तरीय प्रश्न यहाँ पे लिखिएगा। और लिखने के बाद यहाँ पे देखिए उस पर से देखिए उस पर से यहाँ पे प्रश्न, ये ब्लैक पेन से यहाँ पे प्रश्न जौन नंबर आएगा, यहाँ पे मान लीजिए कि आपको दो नंबर प्रश्न आ रहा है, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा कि सीरियल वाइज यानी लाइन से सभी क्वेश्चन को बनाने का प्रयास कीजिएगा, बहुत ही बेटर रहेगा, ठीक है। तो ये ध्यान दीजिएगा, मान लीजिए कि आपको दो नंबर ये प्रश्न आपको आ रहा है, ठीक है, तो दो नंबर क्वेश्चन का आंसर दीजिए, कोनो दिक्कत नहीं है, ठीक है। लाइन से ये सीरियल वाइज आपको आंसर दीजिएगा, यानी बनाने का प्रयास कीजिएगा, बहुत ही बेटर रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे प्रश्न दो लिखना है और लिखने के बाद ऐसे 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 थोड़ा सा ऐसे गैप देना है, ये नहीं कि प्रश्न दो देकर यहीं से आंसर लिखना स्टार्ट कर दिए। टॉपर की कॉपी आपको दिखाया है ना, तो सबसे पहले यहाँ पे ऐसे ऐसे आपको करना है, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क यहाँ पे ऐसे दे देना है, ये दो अंक स्तरीय आपको लिखना है, दो अंक स्तरीय, इसका मतलब होता है कि आप जो जवाब दे रहे हैं ना दो नंबर प्रश्न का आंसर आप लिख रहे हैं, ठीक है। तो ये दो नंबर वाले प्रश्न में ये है क्वेश्चन के विद्युतीय क्षेत्र के फ्लक्स से आप क्या समझते हैं, ठीक है, दो नंबर प्रश्न ये है, तो यहाँ पे लिखिएगा, ये नहीं कि सब ये, ये सबको उतार देना है, नहीं सब क्वेश्चन को नहीं उतारना है। इसमें देखिए विद्युतीय क्षेत्र के फ्लक्स है ना से आप क्या समझते हैं, तो ये सबको नहीं, विद्युतीय क्षेत्र के फ्लक्स जो है ना यहाँ पे लिख दीजिएगा। और विद्युतीय क्षेत्र के फ्लक्स, और यहाँ पे देखिए ये तो भूलिएगा, यहाँ पे देकर एक लाइन छोड़कर, एक लाइन छोड़कर यहाँ पे उत्तर आप लिखिएगा, उत्तर यहाँ पे लिख के दो गो बिंदु ऐसे आपको देना है। देने के बाद जो भी क्वेश्चन का मेन हेडलाइन, ये नहीं कि सभी क्वेश्चन को उतार देना है, नहीं, जो मेन इसमें रहेगा ना हेडलाइन, विद्युतीय क्षेत्र या लौह चुंबकीय से आप क्या समझते हैं या बहुत सारा है, ठीक है, मेन मेन एथी को, जैसे कि यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन हुआ कि विद्युतीय बल रेखा के दो गो गुण को लिखे, तो विद्युतीय बल इतना लिखना, विद्युतीय बल के रेखा, और बस उस पर से एक नंबर और दो नंबर आप लिखिए। ये नहीं कि सभी क्वेश्चन को आपको उतार देना है, ऐसे नहीं। देखते रहिए इस वीडियो के अंत तक आपको पूरा टेक्निक हो जाएगा कैसे कॉपी को लिखना है, ठीक है। और लिखने के बाद यहाँ पे ऐसे दो गो यहाँ पे बिंदु देके इस तरह आपको कर देना है। करने के बाद ये नहीं कि यहीं से आंसर लिखना स्टार्ट कर दिया, नहीं, एक गो लाइन को आपको छोड़ना है। और छोड़ने के बाद यहाँ से, यहाँ से, यानी इसके यहाँ से लिखना है, यहाँ से आप स्टार्ट कीजिए, यहाँ से ऐसे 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 ऐसे, अब लिखना स्टार्ट कीजिए, यहाँ यहाँ यहाँ, मान लीजिए कि यहाँ तक आप लिखे, ठीक है, यहाँ तक आपका आंसर हो गया। ये नहीं कि यहाँ तक हो गया तो फिर यहीं से इसमें देख कर ऐसे आप लिखना स्टार्ट कर दिए, नहीं, बहुत सारा पाना रहता है, सजा सजा के लिखिए ना। ये जो बात यहाँ से लिखना है ना, ये बस इतना ही ब्लैक पेन का यानी काला पेन का इतना ही काम है। इससे आगे यहाँ से जो आप आंसर इसका लिखिएगा ना, और कुछ भी होगा यहाँ से ऐसे आंसर इसका जो भी होगा, बस इस ब्लू पेन का आपको प्रयोग करना है, ठीक है। ये बात आपको बुझा गया, यहाँ तक हुआ, यहाँ तक इसका आंसर हुआ। ये नहीं कि यहीं से लिखना चालू कर दिए, बस यहाँ आपको छोड़ देना है। छोड़ने के बाद दो गो लाइन को, दो गो लाइन आपको गायब करना है। दो गो लाइन गायब करके यहाँ से फिर उसी तरह जैसे यहाँ पे पहले लिखे हैं, और फिर मान लीजिए कि आपको छह नंबर प्रश्न आ रहा है, जैसे कि मान लीजिए छह नंबर प्रश्न है कि लौह चुंबकत्व से आप क्या समझते हैं, तो सबसे पहले ये नहीं कि पूरा क्वेश्चन को आपको लिख देना है, नहीं, लौह चुंबकत्व आपको लिखना है। यहाँ पे पहले छह नंबर प्रश्न ये ब्लैक पेन का, यानी ब्लैक पेन का यहाँ पे अब काम है। प्रश्न संख्या छह, ऐसे डैश डैश यहाँ पे व्हाट का चिन्ह, ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन है। अब यहाँ पे दो अंक स्तरीय आपको लिखना है। ये लिखने का क्या फायदा है, इसका मतलब क्या हुआ कि जो भी एग्जामिनर होंगे ना देख लेंगे कि चलिए ये दो नंबर का है तो दो नंबर ऐसे दे देंगे आपको, आगे बढ़ जाएंगे। ये नहीं कि कभी ये पांच नंबर का रहेगा दो नंबर देखिए सोचेंगे कि बनाया है, ठीक है, दो नंबर, पांच नंबर का था दो नंबर आपको दे के चल गए, घाटा आप ही का ना हुआ। तो यहाँ पे सजा सजा के आपको लिखना है, यहाँ पे लिख लिखा है ना, यहाँ पे दो अंक स्तरीय, ठीक है, ये सब आपको और विशेष आपको ध्यान देना है, ऐसे आपको लिखते आना है। और यहाँ पे देखिए और प्रश्न आपको ब्लैक पेन से प्रश्न छह का बना रहे हैं तो यहाँ पे छह डैश डैश यहाँ पे व्हाट दो अंक स्तरीय आपको लिख देना है। अब यहाँ पे उत्तर आपको देना है, यहाँ पे दो ऐसे बिंदु और लौह चुंबकत्व यहाँ पे ऐसे देना है, ठीक है। और देने के बाद ये नहीं कि यहीं से लिखना स्टार्ट कर दिए, नहीं, यहाँ से आपको लिखना स्टार्ट करना है, ठीक है। यहाँ से लिखते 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 मान लीजिए कि यहाँ तक आए, ठीक है, यहाँ तक आप आए। अब यहां से दो गो लाइन को छोड़ के फिर यहां से आपको स्टार्ट करना है, ठीक है। अगर ये आप चाहते हैं, ठीक है, ये सबसे बेहतरीन copy likhane ka tarika हुआ। अगर और थोड़ा सा इसमें और सजाना चाहते हैं तो देखिए अब जो फीट है ना, फीट से यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ना, इसके नीचे बस एक से दो बार, एक से दो बार एक कर ही दीजिएगा, बहुत ही बेटर आपको लगेगा। हेडलाइन नीचे यहाँ पे एक से दो बार फीट से, ये हाथे से कर रहे हैं, यहाँ पे थोड़ा सा ये टेढ़ मेढ़ हो सकता है, फीट से एक से दो बार, ज्यादा बार नहीं, एक से दो बार, एक से दो बार ब्लैक के पेन से यहाँ पे थोड़ा सा हेडलाइन बना दीजिएगा, देखने में और बेटर आपको लगेगा। फिर इस, इस प्रश्न को भी यहाँ पे एक से दो बार, यहाँ पे जो है ना एक से दो बार, ज्यादा बार नहीं, एक से दो बार यहाँ पे हेडलाइन ऐसे कर दीजिएगा, आपको देखने में बहुत ही बेटर लगेगा, बहुत ही अच्छा लगेगा, ठीक है। इस तरह आपको copy, आपको अगर ये शॉर्ट क्वेश्चन को लिख रहे हैं तो इस प्रकार से आपको लिखना है। ये बिल्कुल आपको बात बुझा गया होगा, टू the point लिखिएगा, जो क्वेश्चन कह रहा है उस क्वेश्चन को टू the एकदम, ये जो कह रहा है ना उसी के एकदम सटीक जो मालूम है उस एकदम धराम धुरुम लिखते चलिए, ठीक है। जो मालूम नहीं है तो अपने से यहाँ पे देखिए हर पेपर के ऊपर यहाँ पे उससे रिलेटेड हर पेपर के ऊपर यहाँ पे लिखा रहता है परीक्षार्थी तथा यथासंभव अपने शब्दों में उत्तर दे, किसी गाइड का परिभाषा नहीं लिखे, किसी टीचर का परिभाषा नहीं लिखे, ठीक है। यानी अपने से जो नहीं आ रहा है, जो नहीं बुझा रहा है ना, वो अपने से अपना उसको अपने से परिभाषा बनाने का प्रयास कीजिए, ठीक है, अपने भाषा में लिखिएगा। ये बिल्कुल आपको बुझा गया होगा। तो चलिए, ये तो हुआ शॉर्ट क्वेश्चन का। अगर यहीं पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न यानी लॉन्ग क्वेश्चन को आप कैसे बनाइएगा, चलिए अगर ये शॉर्ट क्वेश्चन हो गया और लॉन्ग क्वेश्चन का आंसर आप देना चाहते हैं तब इसको कैसे आप बनाइएगा। यहाँ पे देखिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है ना, सभी प्रश्न पांच नंबर वाला है, तो यहाँ पे चलिए इसे आप कैसे आप बनाइएगा। यहाँ पे देखिए, चलिए सेम उसी प्रकार भी जैसे यहाँ पे लिखे हैं ना, यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, यहाँ पे जो है ना दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, तो वहां पे सेक्शन बी था, यहाँ पे कुछ नहीं है, तो यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय बस है, और केवल दीर्घ उत्तरीय आप लिखिएगा। दीर्घ उत्तरीय इसको ऐसे ब्लैक के पेन से लिखना है, और इसको ऐसे थोड़ा सा कर देना है। करने के बाद जिसका आंसर आएगा यहाँ पे जो को बनाना होगा, तीन को बनाना है ना, तो बस यहाँ पे जोन आपको आए, पहले जोन जिसका आंसर आपको मालूम है, सबसे पहले प्रश्न संख्या आपको डालना है, डालने के बाद उत्तर, और यहां से देखिए अब यहाँ पे जो प्रश्न था ना वो आप लिख रहे थे, यहाँ पे दो नंबर वाले में लिख रहे थे ना, और यहाँ पे देखिए क्या करना है, यहाँ पे देखिए ये सभी क्वेश्चन को उतार नहीं देना है, इसमें नहीं ना बुझा रहा है कि इसमें क्या मेन है, हेडलाइन है, तो सोलह नंबर लिखिए। और विद्युतीय विद्युतीय द्विध्रुव के कारण द्विध्रुव से आर दूरी पर स्थित और बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र परिकलित करे, ठीक है, यानी इसको आपको लिखना है, तब इसको आप कैसे लिखिएगा, ठीक है। सोलह नंबर डाल दिए। अब इसका आंसर जो मालूम है बस, यहाँ पे ये नहीं है कि हेडलाइन देना बड़ी जरूरी है, ठीक है। यहाँ पे जो क्वेश्चन इसे क्या समझते हैं, इसका परिभाषा लिखे, उसको यहाँ पे देना है, हेडलाइन कर देना है। अब बस इसका आंसर सटीक जो भी होगा उसको टू द पॉइंट लिखने का प्रयास कीजिएगा। और यहाँ पे ऐसे देकर यहाँ पे पांच अंक स्तरीय यहाँ पे लिख दीजिएगा, पांच अंक स्तरीय मतलब कि पांच नंबर क्वेश्चन का आंसर आप दे रहे हैं, ठीक है। इस तरह आपको लिखना है। फिर मान लीजिएगा सत्रह नंबर क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है, तो सत्रह नंबर यहाँ पे देखिए, सत्रह नंबर में यहाँ पे है ना किरचॉफ के नियम का इस्तेमाल करते हुए, ठीक है, ये जो है ना तो किरचॉफ का नियम, तो इसमें देखिए बेटा गया ना किरचॉफ का नियम, तो बस यहाँ पे लिख देना है किरचॉफ का नियम। अगर थोड़ा सा नीचे हेडलाइन ऐसे देना चाहते हैं तो दे दीजिए, बहुत ही बेटर आपको लगेगा, ठीक है। यहाँ पे इसके नीचे ये जो लाइन है ना इसी में आपको देना है, यहाँ पे फीट से आपको देना है, हाथ से नहीं खींचना है, नहीं तो टेढ़ मेढ़ जैसे यहाँ पे हमसे खींचा गया ना खींचा ही जाएगा। फीट से धरना है स्केल एक, यहाँ पे एक बार ऐसे कर देना है। यहाँ से क्वेश्चन से ही आपको आइडिया लग जाएगा कि इसमें क्या मेन है क्या एती है, ठीक है। अगर देखिए ये नहीं ना बुझा रहा है कि इसमें मेन क्या है, तो यहाँ पे हम लोग सोलह नंबर में हम लोग नहीं दिए हैं, ठीक है। टू द पॉइंट क्वेश्चन का आंसर देने का प्रयास कीजिएगा, जो है वही सटीक उसका आंसर दीजिएगा, जितना नंबर का रहेगा उतना नंबर आपको मिल ही जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए किरचॉफ का बुझा जा रहा है किरचॉफ का नियम, तो इसमें किरचॉफ का नियम यहाँ पे दर्शा दीजिएगा। जिसमें नहीं बुझाएगा कि इसमें क्या है, ठीक है, तो बस उसको जैसे है वो यहाँ पे वैसे रखकर यहाँ पे अब जिसके बारे में जो भी लिख रहे हैं एकदम फटाक फटाक ऐसे लिखते चलाइए, ठीक है। यहाँ पे इसके नियम और इसके साथ में जो है जो भी संतुलित करना है, यानी इसको अब यहाँ से अपना अब यहाँ तक यहाँ तक लिखे ना तो यहाँ से अब लिखना स्टार्ट कीजिएगा, ठीक है। यहाँ से लिखना एकदम धराम धरूम धराम धरूम करते चल जाएगा, ठीक है। इसी तरह आप फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, बायो का इसी तरह लिखिएगा। इसी तरह मैथ का भी लिखना है तो चलिए मैथ का कैसे आपको एक बार दिखला देते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैथ का भी आपको दिखा देते हैं, चलिए यहाँ पे देखिए मैथ को भी इसी तरह आपको लिखना है। यहाँ पे देखिए मान लीजिए कि यह मैथ का पेपर है, ठीक है, और मैथ का पेपर है तो यहाँ पे देखिए आ, सबसे पहले आपको लघु उत्तरीय प्रश्न है, ठीक है। तो लघु उत्तरीय प्रश्न यानी शॉर्ट क्वेश्चन, तो सबसे पहले सेक्शन कौन है, तो खंड ब, तो ऊपर खंड ब लिखिएगा। लघु उत्तरीय प्रश्न ब्लैक पेन से आप लिखिएगा, ऐसे आपको घेर देना है। घेरने के बाद मान लीजिए कि जोन भी आएगा उसका आंसर पहले आप देने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। तो दो नंबर प्रश्न आपको आ रहा है, ठीक है, ये सिद्ध करने वाला प्रश्न है, तो यहाँ पे आप दो नंबर ऐसे लिखिएगा, यहाँ पे थोड़ा सा ठीक है, चलिए सोच कर लिए। यहाँ पे देखिए ये प्रश्न नंबर दो लिखिएगा और यहाँ से देखिए जो सिद्ध करने वाला है ना, ये नहीं कि सभी क्वेश्चन को उतार देना है, ठीक है। मेन मेन जो होगा ना उसको पहले, जैसे कि इसको आपको सिद्ध करना है कि इतना किया कैसे होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को ब्लैक के पेन से यहाँ पे आप लिख दीजिए और यहाँ से एल एच एस यानी एल एच एस से पंद्रह आपको सिद्ध करना है, एल एच एस से लिखिए यहाँ पे हल, और यहाँ से ये जो पेन है ना यहाँ पे ब्लू पेन, बस यहाँ से अपना लिखना है, इसे आप स्टार्ट कीजिए। मान लीजिए कि यहाँ तक आप आए, इसका आंसर मान लीजिए कि पंद्रह आपका निकल के चला आया, ठीक है। तो यहाँ पे और ब्लैक पेन से थोड़ा सा ऐसे पंद्रह इसको टाकार कर दीजिएगा। करने के बाद यहाँ पे आप लिख दीजिएगा कि एल एच एस, यहाँ पे क्या लिखिएगा, एल एच एस अब बराबर आर एच एस, जो भी ऐसे प्रूव करने वाला होगा ना एल एच एस अब बराबर आर एच एस आप लिख दीजिएगा, ठीक है। बस ये एल एच एस बराबर आर एच एस यहाँ पे प्रूव्ड, ठीक है, ये प्रूव हो गया, ठीक है। इस तरह आपको प्रूव करना है। अगर प्रूव करने वाला प्रश्न रहेगा तब, अगर यहीं पे देखिए मान लीजिए कि बुझा गया ना, इसी प्रकार आपको लिखना है। ये नहीं कि सभी क्वेश्चन, मान लीजिए कि अब इस क्वेश्चन का एक नंबर आया, ये नहीं कि लाइन से यदि एफ आर आर में संबंध है तो इतना क्या होगा, ऐसे नहीं। अब एफ एक्स बराबर, सबसे पहले एफ एक्स बराबर ये मानवा को लिख लीजिएगा बस, और सिद्ध करना है एफ एक्स का इतना कितना होगा, तो एफ एक्स बराबर इतना, हल लिख के सिद्ध करना स्टार्ट कर दीजिएगा। सभी प्रश्न को नहीं उतारना है, ठीक है। अब मान लीजिए कि ये शॉर्ट क्वेश्चन हो गया, ठीक है, और शॉर्ट क्वेश्चन हो गया तो अब लघु उत्तरीय प्रश्न है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को आप कैसे लिखिएगा। उसी तरह यहाँ पे सेक्शन बी था तो हम सेक्शन बी हम लोग लिखे हैं, ठीक है, यहाँ पे सेक्शन बी लिखे हैं, इसमें नहीं है तो मत लिखिएगा, दीर्घ उत्तरीय है तो यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न यहाँ पे लिखिएगा।
दीर्घ उत्तरीय प्रश्न लिखिएगा, अब यहाँ पे लिख दीजिएगा, देखिए प्रश्न नंबर मान लीजिए जॉन आएगा, जॉन को यहाँ पे लिखना है, यहाँ पे देकर पांच अंक स्तरीय आपको लिखना है, ठीक है, सब में। और यहाँ पे देखिए मान लीजिए कि ये 28 नंबर है ना, तो यहाँ पे 28 नंबर समाकलन करना है। ये नहीं कि यहाँ पे लिखना है समाकलन करे इतना, ऐसे नहीं, बस इतना लिखकर यहाँ से हल, बस हल, बस जो भी है एकदम टू द पॉइंट इसे हल कीजिए, ठीक है। इसी तरह आप मैथ का भी, फिजिक्स का भी, केमिस्ट्री का भी, ठीक है, और यहाँ पे सभी विषय का इसी प्रकार यहाँ पे अंक दर्शा दीजिएगा। आप इंग्लिश बचाना, हिंदी बचाना, इसी प्रकार आप देख लीजिएगा। सेक्शन बांटा होगा तो सेक्शन यहाँ पे लिखिएगा, ठीक है, जो भी होगा, ठीक है, सेक्शन बांटिएगा इंग्लिश में भी, हिंदी में भी, इसी तरह आप copy को आप लिखिएगा जैसे आपको बताए हैं। और फिर से एक बार topper की copy यहाँ पे आपको स्क्रीन पर लगा देते हैं, आप देख लीजिए, ठीक है। तो चलिए अब आपको जो भी कंफ्यूजन होगा दूर हो गया ना, copy kaise likhna है। बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि भैया copy likhane ka tarika बता दीजिए, ठीक है, बता दिए ना। तो चलिए और मिलता है फिर आपसे अगले वीडियो में। चैनल को भाई अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को जरूर से जरूर आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और जो भी वायरल क्वेश्चन होगा ना तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दे रहे हैं, ठीक है, जुड़ जाइएगा, वहां पे सबसे पहले आपको देखने को आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए और मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में।